Hello students and welcome to MaaRula Classes. आज हम देखेंगे कि हम अपने न्यू टेस्ट पोर्टल को कैसे एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम अपने वेब ब्राउज़र पर जाकर मारुला की ऑफिशियल साइट यानी कि www.marula.in को सर्च करेंगे। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मारुला का ऑफिशियल होम पेज ओपन हो गया है। स्टूडेंट्स, हम इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे आपको एक लॉगिन का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे हम अपना यूज़र नेम, आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, हम अपने पोर्टल पे लॉगिन कर चुके हैं। यहाँ पर ऊपर नेविगेशन बार में आपको मारुला टेस्ट सीरीज का ऑप्शन मिलेगा। टेस्ट सीरीज में लॉगिन करने के लिए आपको यहाँ पे पहले साइन अप करना पड़ेगा। अगर आपने शुरुआत से साइन अप नहीं करा हुआ है तो आप लॉगिन नहीं कर पाएंगे। सो चलिए आप स्टूडेंट्स लॉगिन करते हैं। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं आपके पास यहाँ पे पॉपुलर एग्जाम्स का एक सेक्शन है जिसमें कि mca के मोस्ट पॉपुलर एग्जाम्स यानी कि nimcet, CUET, JNU, MAH MCA SET और BHU, इन सब के सेक्शंस अवेलेबल हैं। आप जिस पर्टिकुलर एग्जाम को टारगेट कर रहे हैं आप उस सेक्शन में जाके उसके टेस्ट पेपर्स को प्रैक्टिस कर सकते हैं। Let's begin with nimcet. So students, यहाँ पर nimcet की free mock test, mock test, sectional test, topic wise test और प्रीवियस ईयर पेपर्स ये सभी अवेलेबल हैं। आप इन सब की प्रैक्टिस कर सकते हैं। Let's begin with nimcet mock test. So students, जैसा कि आप देख रहे हैं आपको यहाँ पे एक इंस्ट्रक्शन पैनल ओपन होके मिलेगा। ये इंस्ट्रक्शन पैनल आपके एग्जाम्स के पैटर्न पे एग्जैक्टली बेस्ड है। ऐसे ही इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के लिए आपको एग्जामिनेशन में 10 टू 15 मिनट्स अलॉट होंगे। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको एक ग्रिड प्रोवाइडेड है जिसमें कि आपको बताया गया है कि एक पर्टिकुलर सेक्शन में आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस कितने हैं, वो पर्टिकुलर सेक्शन टोटल कितने मार्क्स का है, एक क्वेश्चन गलत होने पे आपके कितने मार्क्स नेगेटिव होंगे और अगर वही क्वेश्चन सही होता है तो आपको कितने मार्क्स अलॉट होंगे। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं आप अपने मैथमेटिक्स सेक्शन में हैं। मैथमेटिक्स सेक्शन में टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 50 हैं। एक क्वेश्चन सही होने पे आपको प्लस ट्वेल्व यानी कि ट्वेल्व मार्क्स अलॉट होंगे और अगर आपका क्वेश्चन गलत होता है तो आपके 3 मार्क्स रिड्यूस हो जाएंगे।
स्टूडेंट्स, यहाँ पे आपको एक बात और ध्यान रखनी है कि कोई भी ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपको उसे यहाँ पे सेव ज़रूर करना है। अगर आपने ऑप्शन सेव नहीं करा तो वो कंसीडर नहीं होगा। स्टूडेंट्स, हम यहाँ पे एक सेक्शन से दूसरे सेक्शन में डायरेक्टली स्विच भी कर सकते हैं। अगर आपको एक सेक्शन के सारे क्वेश्चंस नहीं आ रहे हैं तो आप दूसरे सेक्शन में स्विच कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि ये एप्टीट्यूड और रीजनिंग का सेक्शन है। इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 40 हैं। एक क्वेश्चन सही होने पे आपको प्लस सिक्स यानी कि सिक्स मार्क्स अलॉट होंगे और अगर आपका क्वेश्चन गलत होता है तो आपके 1.5 मार्क्स रिड्यूस हो जाएंगे। स्टूडेंट्स, ये आपका कंप्यूटर सेक्शन है। इसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 10 है और एक क्वेश्चन में आपको प्लस एट यानी कि एट मार्क्स अलॉट होंगे और अगर आपका क्वेश्चन गलत होता है तो आपके टू मार्क्स रिड्यूस हो जाएंगे। एंड आपका लास्ट सेक्शन इंग्लिश का है जिसमें टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपके 20 हैं। एक क्वेश्चन आपका 4 मार्क्स का है और अगर आपका क्वेश्चन गलत होता है तो आपके 1 मार्क्स रिड्यूस होंगे।
सो स्टूडेंट्स टेस्ट सबमिट करने के बाद आप यहाँ पे एक समरी रिपोर्ट जनरेट हो रही है, जिसमें आपके टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस 120 हैं, आपने कितने क्वेश्चंस आंसर करे हैं, कितने आंसर नहीं करे हैं और कितने क्वेश्चंस आपने विजिट नहीं करे हैं, ये सब मेंशन हो रहा है। स्टूडेंट्स प्रोसीड करने के बाद आपकी परफॉर्मेंस रिपोर्ट जनरेट हो रही है, जिसमें कि ये दिखाया जा रहा है कि आपके कितने नंबर ऑफ क्वेश्चंस करेक्ट हैं, कितने क्वेश्चंस आपके इनकरेक्ट हैं, कितने क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट ही नहीं करे हैं और कितने क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपने विजिट नहीं करे हैं। स्टूडेंट्स इसमें आपका स्कोर, एक्यूरेसी, रैंक, परसेंटेज और परसेंटाइल ये सब मेंशन हो रहा है। चूँकि मेरी रैंक यहाँ पे टॉप फाइव में नहीं है तो वो यहाँ पे नहीं दिख रही है। फोर्टीन्थ रैंक है आउट ऑफ ट्वेंटी। स्टूडेंट्स यहाँ आपका सेक्शन वाइज डिस्ट्रीब्यूशन शो हो रहा है, यानी कि आपको कौन सा पोर्शन स्ट्रॉन्गेस्ट है, कौन सा पोर्शन आपका वीकेस्ट है, कौन सा पोर्शन आपने सबसे कम टाइम में कर लिया है यानी कि फास्टेस्ट, और कौन सा पोर्शन करने में आपने बहुत ज़्यादा टाइम दे दिया है यानी कि स्लोएस्ट। इस चीज़ से आप हर एक पर्टिकुलर सेक्शन पे ध्यान दे सकते हैं और उसको इम्प्रूव कर सकते हैं। उसके बाद स्टूडेंट्स आपकी डिटेल सेक्शन परफॉर्मेंस भी यहाँ पे शो हो रही है। मैथमेटिक्स में आपने कितने क्वेश्चंस अटेम्प्ट करे हैं, उसमें से करेक्ट कितने हैं, उसके बेसिस पे आप, आपका एक्यूरेसी लेवल क्या है, ये सब यहाँ पे मेंशन हो रहा है और ये हर एक सेक्शन के लिए यहाँ पे आपके पास अवेलेबल है। उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ आपकी अटेम्प्टेड एफिशिएंसी यानी कि कितने क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट करे हैं और अटेम्प्टेड क्वेश्चंस में से आपके सही कितने हैं, वो चीज़ यहाँ पे आपकी शो हो रही है। उसके बाद स्टूडेंट्स ये आपका एक ग्राफ है जिसमें आपका ये शो हो रहा है कि आपने कितना टाइम यूटिलाइज करा है और कितना टाइम आपने वेस्ट करा है, यानी कि कितना टाइम आपने उन क्वेश्चंस में दे दिया है जो क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट ही नहीं करे हैं। स्टूडेंट्स अगर आप इस चीज़ पे ध्यान देंगे तो आप अपनी परफॉर्मेंस को बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। आप उन टाइम पे उन क्वेश्चंस पे कम टाइम देंगे जो आपको अटेम्प्ट ही नहीं करने हैं। इससे आपकी स्पीड बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होगी और आप अपने टेस्ट में बहुत बेटर स्कोर कर पाएंगे। उसके बाद स्टूडेंट्स यहाँ पे एक और बहुत अच्छी बात है कि हर एक क्वेश्चन का सोल्यूशन यहाँ पे अवेलेबल है।
सो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप देख रहे हैं कि हर एक क्वेश्चन का आंसर और उसके साथ साथ उसका एक्सप्लेनेशन भी गिवन है। कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि हमें सोल्यूशन नहीं पता होता है लेकिन हमें आंसर पता होता है, और कभी-कभी हम गलत आंसर टिक कर देते हैं, पर यहाँ पर ऐसा नहीं है। यहाँ पे हमें आंसर भी गिवन है और उस आंसर का एक्सप्लेनेशन भी प्रॉपरली गिवन है। सो ये चीज़ आपको बहुत हेल्प करेगी। सो स्टूडेंट्स, आई होप आप सबको चीज़ें समझ में आई होंगी। आपको अब पता चला होगा कि आप अपने टेस्ट को कैसे एक्सेस कर सकते हैं। चलिए, थैंक यू सो मच।